दोस्तों आपने कभी ये सोचा है कि हमारे देश की नदिया इतनी गंदी क्यों है कुछ लोगों का कहना होगा कि फैक्टरी का कचरा और गटर का गंदा पानी नदियों में छोड़ा जाता है मैं आज आपको इसके पीछे कार्ण बताता हूँ क्यों हमारे देश की नदिया एतनी गंदी रहती है। जैसा कि आप जानते हैं हमारे देश की सभी नदियां एक दूसरे से जुड़ी होगी इसलिए अगर एक नदी गंदी होगी तो उसका प्रभाव सभी नदियों पे पड़ेगा कुछ श्टेट गवर्मेंट नदियों पर ध्यान देती है तो कुछ हलके में ले जाती है इसलिए जो नदी साफ हो भी गई है तो उसमें दूसरी नदी का गंदा पानी आके मिल जाता है